कैसे हैं भाई हो? उम्मीद है आप अच्छे होंगे। तो भाई आज हम एक नया सेशन लेके आए हैं गूगल के साथ Authentication Next.js में, कि हमें कस्टम लॉगिन तो हमने बना ही लिया है और भाई उसमें हमने एड्रेस वगैरह नेम वगैरह अपडेट भी करा लिया था, ठीक है भाई। और अगर आपने नहीं देखा तो आप प्रीवियस सेशन में जाकर देख सकते हो। नेक्स्ट हमारा आज हम कवर करेंगे कि भाई Next.js के साथ हम गूगल Authentication कैसे करते हैं, कि भाई जो हमारा गूगल है हम गूगल के साथ लॉगिन करना चाहते हैं, क्योंकि आजकल सब हम सोशल प्रोफाइल यूज़ वगैरह करते हैं, ठीक है। तो अभी ये Next.js की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप एक बार यहाँ जाकर विजिट करके भी देख सकते हो कि इसमें क्या क्या Authentication जो आपके प्रोवाइडर हैं क्या क्या प्रोवाइड करता है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने कोड की तरफ चलते हैं। ये भाई हमारा कोड था, ठीक है। यहाँ पे मेरा नेक्स्ट Authentication है, मेरा रूट जो जे एस फाइल थी। तो हम एक काम करते हैं, इसी के अंदर चलते हैं और भाई रूट जो जे एस मेरी फाइल थी, यहाँ पर बेसिकली हमारा कस्टम कोड लिखा हुआ था, जो मैं कस्टम में बेसिकली यूज़र ईमेल आईडी हमने रजिस्टर करवाया था और उससे लॉगिन लॉग आउट वगैरह करवाए थे, ठीक है भाई। तो हम यहीं पर ही पहले, तो भाई सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे Google provider को इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इंपोर्ट करा लेते हैं, इंपोर्ट Google provider from आपका किससे मिलेगा मुझे, नेक्स्ट ऑथ से मिलेगा। नेक्स्ट ऑथ स्लैश आपका प्रोवाइडर्स, और प्रोवाइडर्स के अंदर किसका भाई, गूगल यूज करना है मेरे को। तो सबसे पहले तो आप एक Google provider यूज कर लोगे, ठीक है। अब देखो Google provider यूज करने के बाद आपने क्या करना है, जो आपने ये कॉन्स्ट ऑथ ऑप्शन बनाया है ना, ऑथ ऑप्शन के अंदर जो आप ये प्रोवाइडर यूज कर रहे हो क्रेडेंशियल प्रोवाइडर, इस क्रेडेंशियल प्रोवाइड के बाद, ठीक है भाई, यहाँ पे आपने इंप्लीमेंट करना है। तो बेसिकली हमें क्या लगाना, कहाँ लगाना पड़ेगा, ये Google provider आपका क्रेडेंशियल प्रोवाइडर है, इसके बाद क्रेडेंशियल प्रोवाइडर गया, इसके अंदर ही आपके सारे प्रोवाइडर्स जाएंगे। मुझे यहाँ बेसिकली क्या करना पड़ेगा, Google provider को यूज करना है। Google provider जो आपका एक Google provider हमने यहाँ पे एक्सपोर्ट किया था, Google provider, इसको बेसिकली हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कॉल करना है। कॉल करने के बाद इसमें हमारी चीज़ें जाएंगी, ठीक है। इसमें क्या जाएंगी, इसमें हमारी दो चीज़ें जाएंगी कि हमारी क्लाइंट आईडी क्या है और क्लाइंट सीक्रेट क्या है। तो सबसे पहले आपकी चली जाएगी क्लाइंट आईडी, क्लाइंट आईडी। तो अभी ये हम ले लेते हैं प्रोसेस के अंदर, इन्वायरमेंट फाइल के अंदर, और भाई गूगल क्लाइंट और आईडी, और नेक्स्ट हमारी क्या जाएगी भाई, क्लाइंट सीक्रेट, क्लाइंट सीक्रेट आपकी आईडी। क्लाइंट सीक्रेट क्या है हमारी भाई, वही प्रोसेस। तो हम ये डॉट इन्वायरमेंट फाइल में असाइन करेंगे, environment dot Google secret secret ID.
ठीक है भाई। अब सबसे पहले जो क्लाइंट आईडी है आपकी, हमने फाइल को सेव किया, डॉट हमारी इन्वायरमेंट फाइल है, यहाँ पे हमने क्रिएट की थी। तो आप इन्वायरमेंट फाइल के अंदर जाओगे जहाँ पे हमने MongoDB वगैरह यूआरएल वगैरह स्टोर करवाए थे। तो भाई मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि हमें दिखाई दे। तो एक आपका क्लाइंट आईडी आ जाएगा यहाँ पे और एक हमारा जाएगा क्लाइंट सीक्रेट, सॉरी एक गूगल क्लाइंट आईडी जाएगा भाई यहाँ पे ना, ये जो हम वहाँ पे यूज कर रहे हैं गूगल क्लाइंट आईडी एंड आपका गूगल सीक्रेट आईडी, ये दो चीज़ें बेसिकली। अब ये दो चीज़ें कहाँ से मिलेंगी भाई, ठीक है। अब आप बोलोगे चलिए ये दो चीज़ें भी हम ढूंढते हैं। हम बेसिकली वापस जाते हैं अपने गूगल पे। तो भाई चलिए अब हम चलते हैं, अब हम स्टार्ट करते हैं कि गूगल के हम authentication क्लाइंट आईडी या सीक्रेट आईडी हमें कैसे मिलेगी। कुछ नहीं है, गूगल पे आप जाओगे, टाइप करोगे गूगल कंसोल डेवलपर, ठीक है भाई, ये आपका पहला यूआरएल आ जाएगा गूगल कंसोल एपीआई का। आप अपनी क्रीडेंशियल के साथ यहाँ पे लॉगिन हो जाओगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपका क्रिएट प्रोजेक्ट आएगा जीमेल, जो कि ऑलरेडी मैं अपनी आईडी से लॉगिन हूँ। यहाँ पे क्रिएट आप प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे और यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट का नेम आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट का नेम डाल देता हूँ भाई, Next.js ऑथ, ठीक है, विद गूगल। अब मैंने क्या किया, क्रिएट कर दिया ऑर्गेनाइजेशन। अब यहाँ पे मेरा प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। देखो यहाँ पे क्रिएट हो रहा है अभी, कुछ सेकंड बाद आपका क्रिएट हो जाएगा। और जैसे यहाँ पे सिलेक्ट प्रोजेक्ट लिखा हुआ आएगा तो आपको सिलेक्ट प्रोजेक्ट करना है। अब नेक्स्ट मैं यहाँ पे आ गया हूँ। अब ए पी आई के अंदर, ए पी आई के अंदर मेरा कहाँ जाएगा, मैं ओथ स्क्रीन के अंदर जाना है मेरे को। सबसे पहले अपनी स्क्रीन के साथ सेटिंग करनी है। तो आप यहाँ पर आ गए। अब यहाँ जैसे ही कुछ सेकंड्स के बाद यहाँ कस्टम खुल जाएगा तो यहाँ मुझे इंटरनल सेलेक्ट करना है एंड क्रिएट। क्रिएट करने के बाद यहाँ पर आपकी ऐप का नाम पूछेगा तो आपका नया नेम डाल दोगे। मैं Next.js ऑथ कर दिया, लॉगिन, और भाई सपोर्टेड ईमेल आईडी जिससे हमने लॉगिन किया बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड आ जाएगी। और उसके बाद आपका यहाँ पर ईमेल एड्रेस एक और आता है, तो आप यहाँ पर वो फिल कर दोगे, लर्न कोडिंग विद भाई at the rate Gmail dot com. तो यहाँ पे भी आप फिल करना पड़ेगा। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू। नेक्स्ट आपका आता है स्कोप। स्कोप बेसिकली देखो क्या हो गया, ऐड और रिमूव स्कोप, ये ज़रूरी है भाई, ये ध्यान रखना। ऐड और रिमूव स्कोप मतलब कि जो आप Authentication बना रहे हो आपको क्या क्या परमिशन चाहिए। मेरे को पहली परमिशन चाहिए यूज़र की ईमेल आ जाए, प्रोफाइल आ जाए, ओपन आईडी आ जाए, बस खत्म। और मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं ले रहा मैं यहाँ पे भी फिलहाल के लिए, बाकी आप चेक कर सकते हो यहाँ पे। ओके कर दिया, स्कोप मेरा ऐड हो जाएगा। यहाँ पे स्कोप मैंने सिलेक्टेड कर दिया थ्री वन टू एंड थ्री, और नीचे इसका अपडेट का ऑप्शन होगा, अपडेट। तो ये तीनों तीनों चीज़ आपकी यहाँ पे अपडेट होके आ जाएगी। नेक्स्ट में क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे टेस्ट यूज़र आएगा, कुछ नहीं करना है, सिर्फ सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है आपने। उसके बाद आपकी समरी आ जाएगी। समरी के बाद बैक टू डैशबोर्ड पे जा सकते हो, या आप डायरेक्ट क्रेडेंशियल के जो टैब है इस पर मैंने क्लिक कर दिया, ये जो क्रेडेंशियल है भाई, ठीक है, क्रिएट क्रेडेंशियल। अब आप यहाँ पे क्रिएट क्रेडेंशियल करोगे ओथ क्लाइंट आईडी, मुझे क्लाइंट आईडी चाहिए ओथ यानी कि Authentication पर्पज से यूज़ करना है। अब यहाँ पे आपसे पूछेगा कि जो एप्लीकेशन आप यूज़ करोगे वो कौन सी एप्लीकेशन है, तो मेरी यहाँ पे वेब एप्लीकेशन है तो मैं वेब एप्लीकेशन को चूज़ करूँगा। और भी इसने नाम बाय डिफ़ॉल्ट इसका वेब क्लाइंट वन रहने दो आप, Authentication रीडायरेक्ट यूआरएल, ठीक है, ताकि आपका यूडायरेक्ट वगैरह जो आपका यूडायरेक्ट एपीआई का यूआरएल होता है रीडायरेक्ट वो कौन सा रहेगा, मेरा रहेगा ये लोकल होस्ट, ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट डोमेन रहेगा, स्लैश आपका एपीआई जाएगा, ओथ जाएगा, slash call back, call back slash आपका गूगल, ठीक है भाई, इतना करना है और क्रिएट कर देना है। जैसे आप क्रिएट करोगे आपके सामने देखो क्लाइंट आईडी भी आ गया और गूगल सीक्रेट भी आ गया। तो ये मेरी क्लाइंट आईडी है, मैं इसको सिलेक्ट करके और भाई जो इन्वायरमेंट फाइल में ये मेरी क्लाइंट आईडी चली गई, ठीक है भाई, ये क्लाइंट हाँ है। और मेरा क्लाइंट सीक्रेट क्या है, क्लाइंट सीक्रेट मेरा ये है, ये मैंने यहाँ पे सेव करा दिया और फाइल को सेव कर दी, सिंपल। अब मैंने ओके कर दिया। तो ये था भाई सिंपल यहाँ पे तरीका आपका चेक करने का कि भी मेरे को गूगल क्लाइंट आईडी कैसे बनानी है, सीक्रेट कैसे बनानी है। चलिए अब हम अपनी ऐप में चलते हैं। अब ऐप में जाकर देखो मुझे यहाँ पे एक बटन लगाते हैं लॉगिन का, साइन इन का। वो साइन का बटन कैसे जाएंगे, तो सबसे पहले तो हम जाएंगे भाई अपने फाइल पे जहाँ पे हमने ये आपका लॉगिन का कंपोनेंट कॉल होता है, है ना, लॉगिन। तो चलिए चलते हैं लॉगिन के कंपोनेंट में। हमने बनाया था रजिस्टर के अंदर हमारा ये रहा कंपोनेंट भाई, लॉगिन आ गया, लॉगिन में इंडेक्स आ गया और इंडेक्स के अंदर फाइल को हम थोड़ा सा लार्ज कर देते हैं भाई आप लोगों की सुविधा के लिए। ये रहा मेरा यहाँ पे, ठीक है, रजिस्टर्ड। तो अब बेसिकली जो रजिस्टर्ड है इसके बाद में डाल देता हूँ यहाँ पे ना एक डिव, एक हम यहाँ पे क्लास थोड़ा सा अच्छा यूआई प्रिपेयर करेंगे और डाल देंगे यहाँ पे। और भाई टेक्स्ट सेंटर चला जाइए मेरा, फॉन्ट बोल्ड हो जाए और मेरा टेक्स्ट यहाँ पे आ जाएगा थ्री एक्सएल, सिंपल आ गया ना, सिंपल प्रॉपर तरीके से, ठीक है भाई। अब इसके बाद एक डिव और ले लेते हैं यहाँ पे, डिव क्लास नेम, और इसको भी हम टेक्स्ट अलाइन सेंटर डिफाइन कर देंगे और मार्जिन टॉप फोर, और यहाँ हम यूज करेंगे तो ना बेसिकली यहाँ पे मैं इमेज यूज कर लूँगा, या तो आप यहाँ पे इमेज यूज कर सकते हो या आप अपना कंटेंट बना सकते हो, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैं एक बनी बनाई मैं इमेज यूज़ कर लेता हूँ जो कि लिंक टैग हमारा नेक्स्ट का हम उससे यूज करेंगे। ओके, लिंक टैग ऑलरेडी मेरा इंपोर्टेड है यहाँ पे, तो भाई मेरा लिंक टैग ये रहा है यहाँ पे, तो सॉरी लिंक नहीं इमेज टैग है भाई, गलती होगी, ठीक है। इमेज नेक्स्ट इमेज से आपका इंपोर्ट करा लोगे और जो ये इमेजेस है ये मैं यूज करूँगा यहाँ पे Next.js के अंदर ही। सो स्पेसिफिकली हमें कैसे यूज करना है, ऐसे यूज करना है। और भाई इसके प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि मैंडेटरी हैं। एक तो एसआरसी आपका, और भाई विड्थ कितनी रहेगी इसकी, विड्थ इसकी हम ले लेते हैं यहाँ पे टू हंड्रेड। हाइट, हाइट वैसे तो बाय डिफ़ॉल्ट लेता है, बट हम इसकी हाइट अभी एट्टी डिफाइन कर देते हैं। एल्ट, एल्ट मैंने डिफाइन कर दिया गूगल लोगो। अब भाई S R C, S R C क्या, एस आर सी मैंने already import I M P O R T import Google image from, मैंने भाई यूज़ ले रखा है वो एट द रेट, और भाई यहाँ से वो आ जाएगा मेरा पब्लिक फोल्डर। पब्लिक फोल्डर के अंदर मैंने डाउनलोड किया था भाई, क्या नाम, पब्लिक फोल्डर के अंदर Google SignIn, ये रहा भाई आप। तो मैंने क्या किया, सेम मैं इसको यहाँ पे इंपोर्ट करा लूँगा गूगल पीएनजी, बस भाई गूगल इमेज। तो मैं गूगल इमेज नीचे यूज कर लूँगा यहाँ पे, जहाँ मैंने इमेज टैग यूज किया है इस एस आर सी के अंदर डाल दूंगा, ठीक है। सिंपल है भाई, सेव किया। अब एक बार चलते हैं ब्राउज़र पे, देखो आ गया ना मेरा Google SignIn. थोड़ा इसको बड़ा कर देते हैं, ये रहा भाई, ठीक है। अच्छा ये थोड़ा सा ये विड्थ आ गई ना हमारी हंड्रेड, इसको हम कर देते हैं यहाँ पे हंड्रेड, और भाई इमेज को हम बड़ा कर देते हैं थ्री हंड्रेड, और क्लास नेम यूज कर लेते हैं हम यहाँ पे block inline block, inline block, simple भाई। देखो आ गया ना साइन इन विद गूगल। अब मुझे क्या करना है, मुझे इस पर गूगल पे साइन इन करना है, तो इस पर ना एक मेरा ऑन क्लिक का बटन जाएगा, ऑन क्लिक, ऑन क्लिक देखो बेसिकली क्या है भाई, मुझे ना साइन इन लेना है। साइन इन ऑलरेडी मेरा ना इंपोर्टेड है यहाँ पे नेक्स्ट और रिएक्ट के साथ, तो मुझे ये साइन इन यूज करना है यहाँ पे। फंक्शंस आपका मेथड्स, कहाँ गया मेरा, ये रहा साइन इन, डायरेक्ट हम यूज कर लेते हैं कॉल बैक फंक्शंस में साइन इन। अभी साइन इन के अंदर देखो ऐसे कॉल करना आपने, और जो साइन इन आप कॉल करोगे ना, साइन इन के अंदर आपने बेसिकली क्या डालना है, मुझे डालना है यहाँ पे भाई गूगल, गूगल, बस सिंपल। जैसे आप देखोगे ऊपर यहाँ पे आप देखोगे ना साइन इन का हमारा बटन क्रेडेंशियल रिटर्न था ना हमारा, हमने साइन इन का यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया था, set logger invalid sign in, ये रहा क्रेडेंशियल, क्रेडेंशियल डाला था। तो हम यहाँ पे गूगल इस्तेमाल करेंगे, जो कि मैंने यहाँ पे गूगल प्रोवाइड डाल दिया, प्रोवाइडर, क्योंकि यहाँ पे गूगल का यूज कर रहे हैं। सेव किया, सेव करने के बाद अब अगर मैं साइन, तो यहाँ पे मेरा साइन इन गूगल आ गया, ठीक है भाई। अब देखो क्या करना है हमें, बेसिकली हमें वापस जाना है अपनी एपीआई में। अब रूट में आते हैं हम। देखो यहाँ पे ना हमने कॉल बैक वगैरह सारा यूज किया था, ठीक है। कॉल बैक में जो हमारा जे डब्ल्यू टोकन आता है, और भाई जे डब्ल्यू डी टोकन हम यहाँ पर एक और यूज कर लेते हैं। यहाँ पे एसिंक्रोनस से पहले यहाँ पे रिटर्न टोकन्स में एसिंक्रोनस हमें यूज करना पड़ेगा क्या, S I G N sign in, अपना मेथड्स। और साइन इन के अंदर मेरे पास क्या क्या मिलेगा मेरे को यहाँ पे, एक मिनट भाई, साइन इन के अंदर एक तो मुझे यहाँ पे प्रोफाइल डी स्ट्रक्चर कर लेते हैं हम, प्रोफाइल एंड अकाउंट, गूगल से जो हमारे पास अकाउंट की इंफॉर्मेशन आएगी।
इसको प्रिंट कर लेते हैं, ओके। एंड now next हम return true by default, T R U E true, simple, इतना हम कर लेते हैं। अब हम ब्राउज़र पे चलते हैं, देखो चेक करते हैं, पेज को रिफ्रेश किया मैंने, वैसे रीलोड किया, और एक बार हम इंस्पेक्ट एलिमेंट भी खोल लेते हैं, अगर कोई अगर एरर वगैरह आती है तो हमें पता चल जाए। हमारा बन गया है, एक बार चेक कर लेते हैं हम। साइन इन विद गूगल पे मैंने क्लिक किया, तो पेज में ना रीडायरेक्ट हो गया, पर हुआ नहीं काम। चलिए वो कोड में चलते हैं, कोड में मैंने क्या क्या किया था, ठीक है भाई, इंडेक्स में मैंने साइन इन कॉल करा लिया गूगल, और उसके बाद राउट में गए थे हम यहाँ पे, और यहाँ पे हमने क्या किया, साइन इन के अंदर अगर मेरा चलता है तो भाई डीबगिंग, हाँ रिटर्न ट्रू आ गया, ठीक है भाई ट्रू आ गया। साइन इन में मैंने प्रोफाइल और अकाउंट आ जाएगा, तो रिटर्न मैंने अभी फ़िलहाल के लिए ट्रू कर दिया है। और ऊपर मैंने जहाँ पे कॉल किया है Google provider इंपोर्ट करा लिया, प्रोवाइडर गूगल के अंदर से, और क्रीडेंशियल प्रोवाइडर के बाद, अच्छा ये बाद में कॉल होएगा भाई, ये ना यहाँ पे कॉल नहीं होएगा भाई, ये ना गलत कॉल कर दिया मैंने यहाँ पे। तो बेसिकली हमारा ना जो एरेज है प्रोवाइडर का, उसमें आपके सारे क्रेडेंशियल जाएंगे। ये तो देखो, ये तो मेरा क्रेडेंशियल प्रोवाइडर था जो मैंने कस्टम बनाया था भाई, ठीक है, उसका है ये। अब मेरा जो नेक्स्ट जाएगा ना, नेक्स्ट मेरा ये जाएगा Google provider, तो ये यहाँ पे जाएगा। मैंने सेव किया, वापस एक ब्राउज़र पे चलते हैं हम, ब्राउज़र पर अब देखते हैं चला के क्या ये हमारा अब काम करता है। तो मैं काम एक काम करता हूँ भाई, यहाँ पे रीलोड किया पेज को मैंने, साइन इन विद गूगल पे क्लिक किया, देखो ये काम हो गया, चल गया ना मेरा भी साइन इन विद गूगल के साथ। तो देखो यहाँ मेरी दो ईमेल आईडी आ रही है, एक मेरी रोहित की आ रही है, एक लर्न कोडिंग विद भाई, दोनों भाई मेरी ईमेल आईडी है। मैंने लर्न कोडिंग विद भाई पे क्लिक किया, ठीक है, इसकी ऑथेंटिकेशन वगैरह आ गई, और डायरेक्ट मेरा लॉगिन होने के बाद सीधा ये डैशबोर्ड पे आ गया, ठीक है, यूज़र इन्फो। आप बोलोगे वाह भाई ये तो बड़ी अच्छी बात है। अब बेसिकली देखो ये डेटा बेसिकली मैंने गूगल से डेटा लिया और यूज़र को लॉगिन करा दिया, बट ना ये डेटा मेरा अभी MongoDB में सेव नहीं हुआ है, ठीक है भाई। तो बेसिकली हमें करना क्या है, जहाँ हमारा साइन इन है वहाँ पे हमारा गूगल में ये डेटा सेव होगा, ठीक है। और देखो गूगल में डेटा सेव करने से पहले हम एक काम और चेक कर लेते हैं कि भी देखो हमारे पास क्या क्या मिलता है। तो बेसिकली एक बार ना कंसोल डॉट लॉग कर लेते हैं हम, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग किया मैंने, और भी मैं चेक करता हूँ कि भी प्रोफाइल में क्या क्या मिलता है मुझे और अकाउंट में क्या क्या मिलता है, ठीक है भाई। अभी हमें पता चल जाएगा कि आखिर मुझे क्या क्या मिलता है। सेव किया और मैंने अपना कंसोल ऊपर किया और भाई वापस से साइन आउट पे क्लिक किया, और जैसे ही मैंने साइन इन पे क्लिक किया, ठीक है, गूगल आ गई भाई किससे लॉगिन करना है, लर्न कोडिंग भाई पे क्लिक किया मैंने, तो मुझे यहाँ पे देखो कंसोल आ गया मेरा यहाँ पे पूरा का पूरा।
प्रोफाइल मेरी आ गई। प्रोफाइल में क्या क्या आ रहा है, आई एस एस आ गया, ओज आ गया, ईमेल आ गया। देखो गूगल ने मुझे ईमेल दे दी कि ये आपकी ईमेल है, ईमेल आपकी वेरीफाइड ट्रू है, और नेम भी मुझे प्रोवाइड कर दिया रोहित आज़ाद, और मेरी ये इमेज भी दे दी इसने जो मेरे गूगल के पास सेव थी, गिवन नेम, फैमिली नेम दे दिया। अब अकाउंट में इंफॉर्मेशन क्या क्या है कि इसका प्रोवाइडर कौन है, प्रोवाइडर इसका यहाँ पे आ गया गूगल, टाइप आ गया ओथ के Authentication के साथ चेक कर रहे हैं, और प्रोवाइडर अकाउंट आईडी आपकी आ गई, और ये एक्सेस टोकन आ गया यहाँ पे गूगल का ही, और एक्सेस टाइप भी दे दिया इसने, और आईडी टोकन भी दे दिया। ठीक है, तो अब हमें इस इंफॉर्मेशन के साथ अपने MongoDB में डेटा सेव करना है, वो हम कैसे करेंगे चलिए आपको बताते हैं भाई। देखो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे पता चल गया कि हमारे पास क्या क्या डेटा आ रहा है। ठीक है, फिर भी हम एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे ए कंसोल डॉट लॉग को, इसको अभी हम अभी के लिए कर, यहाँ पे हम कमेंट आउट कर लेते हैं। यहाँ पे हम कोड क्या लिखेंगे, इससे पहले हमें चेक करना है कि क्या भाई हमारा प्रोवाइडर कौन है। हमें स्पेसिफिकली यहाँ पे गूगल के लिए कोड लिखना है कि जो गूगल से इंफॉर्मेशन आए वो नोड आए। हो सकता है ना कि भी अलग अलग आप प्रोवाइडर यूज करोगे तो उसके अलग अलग नोड होंगे। अकाउंट डॉट प्रोवाइडर, प्रोवाइडर हमारा बेसिकली वहाँ था गूगल। अगर मेरा प्रोवाइडर गूगल है तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा भाई, MongoDB को कनेक्ट करना पड़ेगा, और MongoDB कनेक्शन मैंने ऑलरेडी बना रखा है यहाँ पे। ठीक है भाई, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा यहाँ पे अवेट MongoDB कनेक्टेड, जैसे ही मेरा MongoDB कनेक्टेड होगा मुझे सेम वही प्रोसेस जो हम पीछे चेक करते थे यूजर रजिस्टर्ड करते टाइम कि भी हमें चेक करना है कि क्या ऑलरेडी हमारा यूजर डीबी में ऐड तो नहीं है, तो सेम हमें ये भी चेक करना पड़ेगा यहाँ पे const user exist, await use करोगे भाई यहाँ पे, क्योंकि मैं अवेट यूज कर रहा हूँ, और भाई यूजर, यूजर के बाद फाइंड वन, मुझे फाइंड वन करना है, फाइंड डिलीट नहीं भाई, फाइंड वन करना है मुझे, फाइंड वन, और इस फाइंड वन के अंदर मेरा जाएगा स्पेसिफिकली ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट में क्या चेक करना मुझे चेक करना है ईमेल्स। ईमेल्स कौन सी मिलेगी मुझे यहाँ पे प्रोफाइल के अंदर, जो मैं गूगल प्रोवाइड करेगा, प्रोफाइल डॉट आपकी ईमेल वो आपकी आ जाएगी। अब नेक्स्ट क्या करना है मुझे सिलेक्ट करना है इसका भी, सिलेक्ट, इस सिलेक्ट के बाद इसकी जो आईडी है अंडरस्कोर आईडी, मोंगो में हमारी अंडरस्कोर आईडी से मिलती है, ये हमें डेटा यहाँ पे लेके आना है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे चेक करना है इफ यूजर अगर एग्जिस्ट नहीं मिलता मुझे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, नोट का साइन लगाएंगे और यूजर एग्जिस्ट को हम यहाँ पे चेक कर देंगे। ठीक है भाई, मोंगो मेरा कनेक्ट हो गया, मुझे पता चल चुका है। हम यहाँ करेंगे const user equal to await, हमें यूजर ऐड करना है अगर यूजर एग्जिस्ट नहीं करता है तो यूजर डॉट क्रिएट, वही भाई हमारा पुराना मेथड जो हमने यूज किया था, इसके अंदर आपका ऑब्जेक्ट जाएगा। वो ऑब्जेक्ट के अंदर क्या क्या, एक तो मेरी ईमेल मुझे मिलेगी, profile dot profile dot email आपकी भाई ये ना ऑटो सजेशन, प्रोफाइल डॉट ईमेल। अब नेक्स्ट मुझे नेम प्रिंट नेम भी सेव कराना है, प्रोफाइल डॉट नेम, ये आपके यहाँ पे नेम आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्या करना है, मेरी जो इमेजेस है, image image profile dot picture, इसमें पिक्चर नाम से मिल रहा है हमें। अगर आप देखोगे कंसोल पे, देखो यहाँ पे ये रहा ना हमारा पिक्चर्स नाम से आ रहा है, तो हम ये वाला स्टोर कर, देखो यहाँ पे ना मुझे एड्रेस नहीं मिल रहा। अगर मैं Google provider से जाता हूँ तो, तो बेसिकली हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम ना एड्रेस को यहाँ पे ब्लैंक कर देंगे, ठीक है, ताकि भाई जो वो एडिट करे वहाँ पे वो अपना एड्रेस एडिट कर सकता है। एड्रेस मेरा चला जाए यहाँ पे ब्लैंक, बस मुझे इत-, इतना करना है। ये मेरा यहाँ पे यूज़र आ जाएगा और लास्ट में जब मेरा सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाए, अवेट MongoDB को डिस्कनेक्ट करना ना भूले भाई, तो यहाँ पे हम MongoDB को डिस्कनेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट हमारा गया अवेट यहाँ पर, सिंपल, ये मेरा यहाँ पे MongoDB डिस्कनेक्टेड हो गया है। बस इतना करना भाई। अब उसके बाद एक बार हम इसको चेक कर लेते हैं। सेव किया, यहाँ पे हम गए और भाई इसको मैंने यहाँ पे साइन आउट कर लिया, पहले पेज को रीलोड किया, साइन इन विद गूगल, और जैसे गूगल किया लर्न कोडिंग विद भाई at the rate Gmail dot com, इससे मैंने लॉगिन किया और यहाँ पे मेरा लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन हो गया, एड्रेस में यहाँ पे ब्लैंक है, यहाँ पे आप एडिट से एड्रेस एडिट कर सकते हो। अब अगर मैं एक बार मोंगो में चेक करूँ, मोंगो एटलस जो हमने ऑनलाइन यूज किया था एटलस, इसमें जाके हम चेक कर लेते हैं क्या मेरी ईमेल आईडी आई यहाँ पे अपडेट हो गई, जो मैंने गूगल ऑथेंटिकेशन से चेक किया है। हम एक बार डीबी में भी चेक कर लेते हैं, MongoDB एटलस से यहाँ पे साइन इन पे हम क्लिक करेंगे। भाई आपको पता ही होगा लास्ट प्रीवियस सेशन मैंने ऑलरेडी ये कवर किया था। गूगल पे क्लिक करेंगे साइन इन करने के लिए, जो ऑलरेडी मैंने सेशन बना रखा था लर्न कोडिंग विद भाई, ऑलरेडी मेरा यही है भाई अकाउंट, इस पर लिंक। तो मैं इससे देखो यहाँ पे ना गूगल की ऑथेंटिकेशन यूज कर रखी इसने भी, सेम हमने यही प्रैक्टिकल यूज किया है। यहाँ पे क्लिक क्लिक हो गया हमारा टेस्ट ऑथेंटिकेशन प्रोजेक्ट है और यहाँ पे हम जाएंगे, हमारा डाटा कहाँ भाई, सर्विसेज डाटाबेस, डाटाबेस में हम चले गए। डाटाबेस में जाने के बाद खोल जब भी डाटाबेस क्लस्टर खुल रहा है और यहाँ पे हमारे ब्राउज कलेक्शन, और ब्राउज कलेक्शन में हम चेक कर लेंगे कि हमारा डेटा MongoDB में आया नहीं आया यूजर्स के अंदर। देखो अब ये तीन डे, डेटा दिखा रहा है, देखो लास्ट में ये रहा मेरा लर्न कोडिंग विद भाई। अब हम एक और नेक्स्ट ओथ से चेक करते हैं। गूगल पे क्लिक किया मैंने, रोहित आज़ाद वेब डिज़ाइनर, और भी मेरी ईमेल आईडी पे लॉगिन गया, यूज़र चेक किया और मेरा लॉगिन हो गया, Rohit Azad web designer at the rate Gmail dot com, same login हो गया भाई। अब हम इस कोड को ना अपने गिटहब अकाउंट पे डाल देते हैं, ठीक है। अब एक काम करते हैं और इसको डिप्लॉय करते हैं अपने प्रीवियस ऐप पे, गिट स्टेटस। तो मैंने भाई कोड अपना सारा डाल दिया गिटहब पे, और भाई गिटहब पे मैं चेक करूँ यहाँ पे जाके तो मेरा भाई रिपोजिटरी है, रिपोजिटरी के अंदर next auth, next auth में मेरा अपने कोड लॉगिन लॉग आउट का डाल दिया है। अब कोड डालने के बाद मेरा ये डिप्लॉय हो जाएगा ऑटोमेटिकली Next.js auth ऐप के साथ, क्योंकि मैंने वहाँ पे लिंक लगा रखा है भाई। अच्छा अभी आ गया, देखो आ गया ना भाई, मेरा डिप्लॉय हो गया next auth. बट ना देखो अभी यहाँ पे ना आपको यूआरएल भी चेंज करना पड़ेगा भाई। हैं, मैं चेक करूँ यहाँ पे भाई वर्सल डॉट कॉम डैशबोर्ड, क्योंकि मुझे यहाँ पे डैशबोर्ड जो नेक्स्ट था भाई अपना ओथ के साथ वेरिएबल भी चेंज करने पड़ेंगे, ओथ में तो डालना पड़ेगा ना। हम्म, मेरा यहाँ पे वेरिएबल था भाई, कहाँ गया इसका, सेटिंग के अंदर, सेटिंग के अंदर मेरा variable environment variable, okay environment variable के अंदर जाके मेरी जो ओथ की फाइल थी कहाँ भाई, इन्वायरमेंट वेरिएबल्स, तो मुझे बेसिकली ये दो भी ऐड करने पड़ेंगे अब यहाँ पे। नेक्स्ट होता है सीक्रेट था, मोंगो यूआरएल था, मेरे को यहाँ पे क्या ऐड और ऐड करना पड़ेगा, गूगल क्लाइंट आईपी इसका भाई, इसको थोड़ा सा हम वर्ड रैप कर लेते हैं यहाँ पे। ये मेरी गूगल क्लाइंट आईडी आ जाएगी, गूगल क्लाइंट आईडी, और ये मेरी सीक्रेट आईडी आ जाएगी यहाँ पे, गूगल सीक्रेट्स। सेव किया। अब देखो सेव करने के बाद आपको ना वापस से गूगल डेवलपर कंसोल में जहाँ पे आपने ओथ का पाथ चेंज किया था ना, वो भी करना ना भूलिएगा आप यहाँ पे। तो मैं अपने लॉगिन था मेरा भाई लर्न कोडिंग विद भाई के साथ, और यहाँ पे मेरा था next J S auth with Google. इस प्रोजेक्ट में मैं जाता हूँ, मेरा प्रोजेक्ट यहाँ पे चला गया, select project next J S auth Google, और इसमें ए पी आई के अंदर क्रेडेंशियल ऑन स्क्रीन था मेरा यहाँ पे। खुल जा सिम सिम, खुल जा भाई, यहाँ मुझे यू आर एल चेंज करना है अपना, edit app setting, edit app save and continue, add और remove, save and continue, save and continue, test था मेरा, ओके क्रेडेंशियल में था मेरा यहाँ पे, ठीक है। क्रेडेंशियल में चलते हैं, यहाँ पे मेरा एडिट चला गया। एडिट जाने के बाद यहाँ पे मैंने कॉल बैक्स यूआरएल देखो यहाँ पे डाल रखा है, ठीक है भाई। तो मेरा यूआरएल कौन सा जाएगा भाई, ये वाला जाएगा यहाँ पे, वरना मेरी एप्लीकेशन चलेगी नहीं ना भाई, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे ये चेंज कर देता हूँ, ठीक है भाई, सॉरी एक और ऐड कर देते हैं, ऐड यूआरएल दूसरा, slash A P I slash auth slash call back slash Google.
Google भाई। बस यहाँ मेरे दो यूआरएल हो, एक मेरे प्रोडक्शन हो गया, एक मेरा डेव का यूआरएल हो गया। सेव कर दूंगा मैं यहाँ पे भाई, सेव हो गया है मेरा। अब सेव होने के बाद ठीक है, सेव हो गया, वेरिएबल मेरा चेंज हो गया यहाँ पे। इसको एक बार रीडिप्लॉयमेंट कर लेते हैं हम यहाँ पे। कहाँ गया भाई इसके प्रोजेक्ट में डिप्लॉयमेंट्स, ये आ गया मेरा यहाँ पे। तो आप डिप्लॉयमेंट पे मैंने क्लिक किया, डिप्लॉयमेंट पे क्लिक करने के बाद जो थ्री डॉट्स आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे रीडिप्लॉय का ऑप्शन मिलेगा आपको। तो मैं दोबारा से इसको रीडिप्लॉय कर देता हूँ, यूज एग्जिस्टिंग नहीं भाई, दोबारा से रीडिप्लॉय कर दो आप। तो रीडिप्लॉय क्रिएट सक्सेसफुली होगी मेरी, रीडिप्लॉय हो रही है मेरी ऐप सारी प्रॉपर तरीके से, ताकि ये अच्छे तरीके से काम करे। हमारी ऐप यहाँ पे डिप्लॉयमेंट कंप्लीटेड हो गई है, ठीक है, सब कुछ कंप्लीट आ गया। अब एक बार हम टेस्ट करते हैं, ये मेरी ऐप आ गई है लॉगिन विद। तो भी ये था हमारा tutorial Next.js का sign in with the Google. हम गूगल के साथ साइन कैसे अकाउंट पे क्रिएट करते हैं। तो भी I hope आपको पसंद आया होगा। तो एक बार आप इसको अपने हैंड पे भी ट्राई करना, और भी इसका कोड मैंने गिटहब पे डाल दिया ऑलरेडी, आप वो भी चेक कर लेना और ट्राई करना यूज करने के बाद। कुछ अगर आपको कोई दिक्कत आती है, परेशानी आती है, तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स करके बताना कि भी आपको क्या परेशानी आई, तो हम इसको रिजोल्व करने की कोशिश करेंगे। ओके भाई, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद आपका, आपने इतना पेशेंस रखे है भाई।